Dear students, welcome back in KSD Maths Classes. आज हम इस वीडियो लेक्चर के अंदर वेक्टर इंटीग्रेशन एक्सरसाइज बी और इसका एग्जांपल नंबर फाइव सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसकी स्टेटमेंट क्या दे रखी है इसने, एग्जांपल में क्या लिख रहा है, ये क्या करना है अपने को, evaluate line integral F dot D R over the curve C, ठीक है। क्या कह रहा है, इस रेखा समाकलन को कैलकुलेट करिए आप। यहाँ पर वक्र कौन सा दे रखा है, सी दे रखा है, और फिर आगे इसने बताया F, F equal to X square plus Y square into I minus two X Y into J, ठीक है। और सी क्या है, सी के बारे में क्या लिख रहा है, सी इज द रेक्टेंगल, एक आयत है किसके अंदर, in X Y plane, X Y plane के अंदर एक रेक्टेंगल, ठीक है, बाउंडेड बाय दीज इक्वेशंस। चार इक्वेशन दे रखी हैं इसने, x equal to zero, x equal to A, Y equal to zero and Y equal to B. इस आयत की बाउंड्री यूज़ करनी है अपने को, ठीक है। तो अब सबसे पहला टारगेट क्या होगा, इस सी को बनाइए आप, तो लिखो फॉर सी, हमें क्या दे रखा है इसने, रेक्टेंगल, रेक्टेंगल आयत in X Y plane, X Y तल में एक आयत है जिसकी समीकरणें कौन कौन सी दे रखी हैं इसने, इक्वेशंस कौन कौन सी हैं, x equal to zero, x equal to A, y equal to zero and y equal to B, ठीक है। तो हम इसको अगर बनाएं तो ये हमारे पास किस टाइप का बनेगा, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, और वाई एक्सिस के ऊपर एक्स इक्वल टू ज़ीरो होता है और एक्स एक्सिस के ऊपर वाई इक्वल टू ज़ीरो होता है, ठीक है। और उसके बाद x equal to A, x equal to A का मतलब क्या होगा, एक ऐसी लाइन जो ए कॉमा जीरो से जाएगी, a line passing through A comma zero, that is x equal to A, ठीक है। और उसके बाद वाई इक्वल टू बी का मतलब क्या होगा, a line parallel to x axis and passing through zero comma B, zero comma B से जाएगी, ये y इक्वल टू बी हो गया, ठीक है। और अब हमारे पास जो रेक्टेंगल आ रहा है वो कौन सा है, उसके कौन कौन से पॉइंट्स है, कॉर्नर कौन कौन से हैं उसके, देखिए आप, एक तो हो गया ओरिजिन जीरो जीरो, दूसरा हम इसको ए सपोज कर लेते हैं, then B and then C, O A B C. और अब आप इसको थोड़ा सा डार्क करके दिखा दो ताकि पता चले हम इस कर्व का चूज़ करेंगे।
तो इस रेक्टेंगल का हम यूज़ करेंगे कैसे, लगातार, कंटिन्यूस। ठीक है, एरो का साइन दिखा दो आप, पहले ओ से ए, फिर ए से बी, फिर बी से सी और लास्ट में सी से ओ। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या हो गया हमारे पास, रेक्टेंगल हमारे पास आ रहा है ओ ए बी सी। ठीक है, तो अब लिखो आप now F dot D R, क्योंकि हमारा टारगेट है F dot D R calculate करना। हमें नाउ सॉल्यूशन लिख देना आप, F dot D R over the curve C, line integration, ठीक है, over the curve C F dot D R. हाँ भाई, अब इसके बाद ध्यान देना आप, क्योंकि सी क्या है, रेक्टेंगल है, तो इसलिए आप लोग क्या करोगे, देखो चार पार्ट बनेंगे इसके अंदर। सबसे पहले along line O A F dot D R, फिर क्या होगा लाइन ए बी, बड़े ध्यान से चलना आप, ओ से ए फिर ए से B F dot D R, फिर तीसरा इंटीग्रेशन होगा इसके अंदर integration, B to C F dot D R, और उसके बाद चौथा और लास्ट इंटीग्रेशन होगा इसके अंदर कौन सा, सी से O F dot D R. Okay, equation number first. तो अब हमारा टारगेट रहेगा ये चार इंटीग्रेशन कैलकुलेट करना। ठीक है, इन चारों की वैल्यू अलग अलग कैलकुलेट करेंगे हम और इसको किसके अंदर पुट किया जाएगा, इक्वेशन फर्स्ट के अंदर। ओके, तो आइए आप सबसे पहले लिखो आप सिंस आर इक्वल टू क्या होता है, X I plus Y J plus Z K, then D R. D R means इसका डिफ्रेंशिएशन करना आप लोगों को, that is D X I D Y J D Z K. ठीक है, and now F dot D R. अब हम कैलकुलेट करेंगे एफ डॉट डी आर। ठीक है, तो क्या करना होगा इसके अंदर, देखो आप आई का आई के साथ, जे का जे के साथ और के का के के साथ। तो आप एफ की वैल्यू लिखो आप, X square plus Y square into I minus two X Y into J plus zero into K. क्यों के नहीं है तो आप जीरो इंटू के लिख सकते हो आप। ओके, और मल्टीप्लाई में डॉट के बाद डी आर की value dot D X I D Y J and D Z K. Okay, और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, आई का आई के साथ, जे का जे के साथ और के का के के साथ। तो हमारे पास बनेगा that is x square plus y square into d x, फिर minus two x y into d y, फिर लास्ट में zero into d z, zero into d z, इस तरीके से लिखेंगे हम। तो कुल मिलाकर के देखो हमारे पास अगर हम इसको इंटीग्रेट करें, ठीक है, तो ये क्या देगा, integration over the curve C F dot D R equal to हमारे पास आएगा, यहाँ आप ऐसा करो, इसको इक्वेशन नंबर सेकंड दे दो आप, एक स्टेप और लिख दूँ मैं, x square plus y square into d x minus two x y into d y, equation number second. और ये किस चीज़ की वैल्यू आ गई हमारे पास, F dot D R. Okay, ध्यान से सुनिएगा आप, आर लिखना, आर से डी आर, फिर डी आर और एफ का dot product, equation number second, ठीक है। और अब आप क्या करो, अब आप चार केस बनाइए, पहले इसकी कैलकुलेशन करेंगे ओ ए पर, फिर एफ डॉट डी आर की कैलकुलेशन करेंगे ए बी पर, फिर एफ डॉट डी आर की कैलकुलेट करेंगे बी सी पर, ठीक है, इस तरीके से, और लास्ट में सी ओ के ऊपर चार केस बनाएंगे हम। तो लिखिए आप केस फर्स्ट, पहला केस, ठीक है। देखो आप इंटीग्रेशन कहाँ पे है, अलोंग ओ ए, ओ ए के अनुदिश। आप चाहो तो इसके ऊपर वेक्टर का साइन भी लगा सकते हो आप, क्योंकि ओ से ए दिखा रखा है हमने कर्व, ठीक है। तो अब आप देखो ओ से ए पर क्या हो रहा है यहाँ पर, हाँ भाई हमारे पास x from zero to A, x की वैल्यू यहाँ जीरो है, यहाँ कितनी है, ए है, तो x की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगी, जीरो से ए। और y कितना हो गया देखो आप, y zero है, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, y zero होता है, तो y इक्वल टू जीरो। आप ब्रैकेट के अंदर लिख सकते हो कांस्टेंट अचर, और जब y कांस्टेंट है तो dy कितना देगा, जीरो देगा, ठीक है। इसका यूज़ करिए आप। Then integration O A F dot D R, और अब आप इक्वेशन सेकंड का यूज़ करिए आप बाई टू, समीकरण दो से, ठीक है। तो देखो क्या होगा, इंटीग्रेशन का साइन लगाओगे आप, एफ डॉट डी आर की वैल्यू पुट करोगे आप यहाँ पर, और इनका यूज़ कर लेना आप। देखो y जीरो है, डी वाई भी कितना है, जीरो है, तो यहाँ पर जीरो लिख देना आप, तो ये हो जाएगा that is x square plus zero into d x. ध्यान दो आप, मैं क्या कर रहा हूँ, y के स्थान पर जीरो पुट कर रहा हूँ because y equal to zero है और डी वाई भी जीरो है, तो सेकेंड टर्म हो जाएगी minus two x into zero into zero, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख दो ओ ए, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अब आप देखो इन्वायरमेंट किस टाइप का हो गया, माहौल कैसा है यहाँ पर। हमारे पास कैलकुलेशन करने के बाद x square into d x बन रहा है, बाकी सब जीरो हो गए देखो आप। तो अब जब डी एक्स है तो लिमिट किसकी लगाएंगे हम, एक्स की लगाएंगे। तो देखो ओ ए पर एक्स कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, जीरो से ए है, आपके सामने डायग्राम देख सकते हो आप, जीरो टू ए, ठीक है। ओ ए पर एक्स की वैल्यू जीरो से ए है, ध्यान दो आप, क्योंकि डी एक्स है तो अपने को सिर्फ एक्स की लिमिट लगानी है। और अब आप इसको इंटीग्रेट कर दो तो एक्स की पावर दो का इंटीग्रेशन कितना होता है, एक्स की पावर तीन बटा तीन, लिमिट जीरो से, ठीक है। और अब अगर हम लिमिट लगाएंगे तो ये हमारे पास क्या बनेगा, ए क्यूब बाई थ्री। तो ये फर्स्ट इंटीग्रेशन की वैल्यू होगी हमारे पास, ठीक है। आप इसको बॉक्स में डाल दो, इम्प्लाइज, आगे हम ऐसा लिख सकते हैं, that is integration O A F dot D R equal to A cube by three. ये पहली वैल्यू आ गई हमारे पास, ठीक है, इस फर्स्ट टर्म की वैल्यू। अब लिखो आप case second along A B, case second along vector A B, ठीक है। तो आप देखिए ए बी पर क्या कुछ है, बस यही ऑब्जर्व करना है इन क्वेश्चंस के अंदर कि जो आप लाइन चूज कर रहे हो उस लाइन के ऊपर क्या कंडीशंस है, क्या चल रहा है। देखो आप ए बी को ध्यान से देखिए, आप ए बी के ऊपर अगर हम इस बी के कोऑर्डिनेट देखें तो क्या बनेंगे, ए कॉमा बी बनेंगे। तो आप यहाँ से लग जाओ आप एक्स ए एक्स ए, तो कहने का मतलब एक्स कांस्टेंट है, कितना, ए। तो लिखो आप x equal to A, bracket के अंदर लिख देना कांस्टेंट अचर, और जब x कांस्टेंट है तो डी एक्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर आप देखो y की लिमिट कहाँ से कहाँ तक जाएगी, यहाँ y जीरो है और यहाँ y कितना है, b है। देखो आप बहुत ही सिंपल, यहाँ y जीरो और यहाँ y कितना है, b, तो y का मान जीरो से b हो गया। तो लिख देना आप y equal to zero to b, coordinate zero और यहाँ coordinate b, zero to b, बहुत ही सिंपल है। और अब लिखो आप now F dot D R along A B. तो अब देखो क्या करोगे आप, अब डी एक्स जीरो हो गया, ध्यान देना आप, तो ये टर्म जीरो हो जाएगी क्योंकि डी एक्स जीरो है। तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे इंटीग्रेशन अलोंग ए बी, ठीक है, पहली टर्म जीरो बनेगी, क्यों, डी एक्स जीरो है, ठीक है। दूसरी टर्म हमारे पास बनेगी माइनस टू, एक्स के स्थान पर ए पुट करना है और वाई को वाई रखना है और साथ में डी वाई आएगा। यहाँ भी आप एक्स के स्थान पर ए लिख सकते हो क्योंकि यहाँ एक्स बराबर ए है, तो आप इसको कर देना एक्स के स्थान पर ए। ध्यान से सुनिए आप, एक्स कांस्टेंट रहेगा सारी कैलकुलेशन के अंदर, जहाँ भी एक्स है वहाँ पर ए लिखेंगे हम, डी एक्स के स्थान पर जीरो हो जाएगा, ठीक है, और वाई की लिमिट कितनी हो जाएगी, जीरो से बी। तो अब सबसे पहले अगले स्टेप के अंदर देखो टर्म कौन सी बच रही है हमारे पास, हमारे पास टर्म ये बच रही है जीरो होगी, तो क्या आएगा हमारे पास जीरो टू बी, क्योंकि वाई की लिमिट लगानी है बिकॉज डी वाई बच रहा है हमारे पास, तो minus two a y into d y, okay. और अब अगले स्टेप के अंदर कांस्टेंट को बाहर निकाल दो आप और इंटीग्रेट करिए, ठीक है। तो अगला स्टेप हमारा बनेगा, खुला स्पेस लें आपने, two a minus two a y, हाँ भी अब देखो बाहर कांस्टेंट निकालो आप, तो ये हो जाएगा integration over the curve A B F dot D R बराबर टू ए बार विद नेगेटिव साइन क्योंकि माइनस बी है। अब यहाँ वाई है और वाई का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन टू, और लिमिट लगा दो आप इसके अंदर जीरो से b, zero to b, okay. और अब दो से दो कैंसिल, तो हमारे पास क्या आएगा देखो आप, हमारे पास आएगा minus a into b square और लोअर लिमिट लगाएंगे तो जीरो हो जाएगा, तो कुल मिलाकर के कितना आ गया माइनस ए बी स्क्वायर, ठीक है, माइनस आ गया, ए इंटू बी स्क्वायर आ गया, लास्ट टर्म जीरो हो गया हमारे पास, माइनस ए बी स्क्वायर। तो ये किस चीज़ की वैल्यू है, F dot D R along A B. मैं इसको ऊपर लिख देता हूँ, that is minus A B square. हाँ भी, इसके बाद आइए आप केस थर्ड, तीसरा केस। हाँ तो प्लीज़ देखो तीसरा केस कौन सा बनेगा, केस थर्ड। ओ ए डिस्कस कर लिया, ए बी डिस्कस कर लिया, बी सी की वैल्यू है, बी सी की बारी है अब, अलोंग बी सी।
ठीक है, तो आप देखो बी सी पर वाई बी है कांस्टेंट, तो देखो आप y equal to b that is constant. कैसे पता चल रहा है कांस्टेंट है? क्योंकि इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट भी बी हैं, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट भी बी हैं, बाकी y इक्वल टू बी क्या होता है, कांस्टेंट होता है। और अगर हम इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो dy कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, और फिर आप x देखो कहाँ से कहाँ तक है, x जाएगा a से जीरो, ध्यान देना b से c लिख रहा हूँ तो x a से जीरो, तो लिख दो आप x from a to zero, गलती से जीरो टू ए मत लिख देना आप, क्योंकि आपने b से c चलना है। b पर x की वैल्यू a है और c पर x की वैल्यू क्या है, जीरो है, तो ये x की लिमिट हो जाएगी। तो अब हमारा टारगेट रहेगा सबसे पहले f डॉट डी आर क्या बनेगा इस कंडीशन के अंदर। ओके, हमें देखो बी सी, ठीक है, y के स्थान पर b पुट करना है, तो पहली टर्म बनेगी x square plus b square into d x, और डी वाई के स्थान पर जीरो पुट कर देना आपने, तो ये टर्म जीरो हो जाएगी, माइनस जीरो। समझ गए, y के स्थान पर b पुट करना है, बी स्क्वायर हो गया, और d y equal to zero है तो डी वाई जीरो होने के कारण ये टर्म जीरो होगी सेकेंड। और अब आपने बी सी को हटा करके लिमिट लगा दो, हाँ भाई डी एक्स है तो लिमिट किसकी लगेंगी, एक्स की, कहाँ से कहाँ तक, ए टू जीरो। ठीक है, तो ये हमारे पास बन गया एक्स की पावर दो प्लस बी की पावर दो इंटू डी एक्स। ओके, और अब आप इसको इंटीग्रेट करिए तो कितना आ जाएगा, एक्स की पावर तीन बटा तीन बी स्क्वायर एक्स और लिमिट ए से जीरो। ओके, और अब आपने क्या करना होगा, upper limit minus lower limit zero minus a cube, zero minus a cube plus b square into zero minus a. ठीक है, एक बटा तीन जीरो माइनस ए क्यूब फिर plus b square into x की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास जीरो माइनस ए। और ऐसा करने के बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, देखो आप, हम लोग लिख सकते हैं minus a cube upon three minus a b square minus a cube upon three minus a b square. Okay, तो ये किस चीज़ की वैल्यू आ गई, ये हमारे पास आ गया तीसरा इंटीग्रेशन। तो लिख दो आप, इसको बॉक्स में डाल देना यहाँ पर।
That is minus a cube upon three minus a b square. और अब चौथा और लास्ट केस, चौथा और लास्ट केस, ठीक है, तो क्या लिखोगे आप इसके अंदर, देखिए आप चौथा केस अलोंग सी ओ, सी से ओ, ठीक है, तो आप देखिए सी से ओ की नेचर क्या है, एक्स कांस्टेंट है यहाँ पर, जीरो है एक्स, तो लिख दो आप एक्स बराबर जीरो, कांस्टेंट अचर, इंग्लिश में कांस्टेंट लिख देना आप। और जब कोई चीज़ कांस्टेंट है तो उसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ध्यान देना आप, कांस्टेंट का मतलब हर एक जगह एक्स का मान जीरो है, क्योंकि वाई का इक्वेशन ही क्या होता है, एक्स इक्वल टू जीरो। हाँ फिर उसके बाद देखिए वाई कहाँ से कहाँ तक है, वाई जा रहा है b to zero, C lower limit, O पर अपर लिमिट, तो बी टू जीरो, ये वाई की वैल्यू है। और अब आप लिखो एफ डॉट डी आर कहाँ पे, अलोंग सी ओ, ठीक है, तो देखो क्या कुछ हो जाएगा, d x equal to zero, पहली टर्म जीरो होगी, फिर माइनस दो इंटू जीरो, क्यों एक्स आ रहा है यहाँ पर देखो आप, टू एक्स वाई, एक्स के स्थान पर जीरो पुट करना है और मल्टीप्लाई में वाई इंटू डी वाई, तो लिमिट आ जाएगी बी से जीरो। तो देखो आप ये टर्म जीरो ही होगी, तो आप इसको क्या लिखोगे, जीरो लिखोगे आप, क्यों, ये भी जीरो है और इसमें मल्टीप्लाई में जीरो आ गया, ठीक है, तो जीरो का इंटीग्रेशन जीरो होगा कब, जब लिमिट दे रखी हो, अदरवाइज हम कांस्टेंट लिख सकते हैं अगर लिमिट ना हो, अगर लिमिट है तो फिर जीरो का इंटीग्रेशन जीरो ही आएगा। ओके, और इसको दे दो आप, इसको बॉक्स में लिख दो, integration along C O F dot D R बराबर जीरो। और अब आपने क्या करना है, इक्वेशन फर्स्ट के अंदर वैल्यू पुट करनी है, कहाँ से, by case first, second and fourth. तो ये हमारे पास चार केस है, देखो आप कौन कौन से, ये फर्स्ट केस, ये सेकंड केस, ये थर्ड केस और ये फोर्थ केस। तो अब आप आइए बाई वन, इक्वेशन फर्स्ट से तो लिखिए please, by one comma case first second third and fourth, यानी कि इन चारों केसेस से इक्वेशन फर्स्ट के अंदर वैल्यू पुट करनी है अपने को। ठीक है, तो लेफ्ट हैंड साइड क्या है इक्वेशन फर्स्ट की, integration over the curve C F dot D R, और राइट हैंड साइड के अंदर हम लोग क्या लिख सकते हैं, राइट हैंड साइड के अंदर इन चारों का जोड़ कर दो आप, ए क्यूब बाई थ्री पहला हो गया, फिर आप ये लिखोगे माइनस ए बी स्क्वेयर, फिर आप लिखोगे minus a cube upon three minus A B square, और फिर आप लिखोगे लास्ट में जीरो प्लस जीरो। दोनों टर्म सेम है, देखो आप minus a B square minus a B square, तो इसको प्लीज़ ऐसे लिख देना minus two a b square, ये आंसर बनेगा। ठीक है, हाँ अभी एग्जाम्पल नंबर सिक्स देखिए आप, छः नंबर एग्जाम्पल। ठीक है, तो क्या कह रहा है इसके अंदर, इवेल्युएट, मान ज्ञात कीजिए किसका, integration over the curve C Y Z into d x plus x z into d y plus x y into d z and where C is any path of from point one zero zero to two one four. C क्या है, वो कह रहा है कोई पथ है, कोई रास्ता है, कहाँ से, इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक। ठीक है, सी बिंदु यहाँ से यहाँ तक का कोई पथ है। तो देखो सबसे पहला टारगेट क्या है, गिवन इंटीग्रेशन किस फॉर्म के अंदर दे रखा है इसने, लिखिए आप solution, integration C Y Z d x plus x z d y plus x y into d z, ये हमारे पास गिवन इंटीग्रेशन है। ठीक है, अगर हम इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करें तो ये किस टाइप का है, ये है integration over the curve C F one d x F two d y F three d Z, इस टाइप का है। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, हम इसको ऐसा लिख सकते हैं, that is C F one I F two J F three K dot d x I d y j और डी जेड के। ठीक है, तो कहने का मतलब ये क्या हो गया, ये एफ हो गया और ये क्या है, डॉट डी आर है। ठीक है, तो आप लोग एफ को बना सकते हो यहाँ पर, कैसे बनेगा, Y Z I plus X Z J plus X Y K. Okay, और इनटू में क्या आएगा, dot D X I D Y J and D Z K. Okay, तो क्या हो गया ये, ये हमारे पास हो गया integration over the curve C F dot D R, vector F dot vector D R. Okay, और अब देखो मेन हमारा टारगेट क्या होगा, F dot D R calculate करना, बस और कुछ नहीं, कैलकुलेट करना और उसके बाद हम लोग लिमिट लगाएंगे। क्यों, उसने क्लियर दे रखा है इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक कर्व को आपने कंसीडर करना है। तो इसके लिए आइए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको नंबर वन दे दो। ठीक है, आप लिख सकते हो वेयर एफ, यहाँ पर एफ कितना आ गया हमारे पास, हाँ भाई एफ आ गया vector F equal to Y Z I plus X Z J plus X Y K, ये एफ की वैल्यू है। और डी आर हमारे पास क्या है, डी आर हमारे पास है, अ, D X I D Y J and D Z K. Okay, हम इन दोनों को तैयार कर लेंगे और इसके अंदर value F dot D R calculate करेंगे, इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे, लिमिट लगा देंगे और हंड्रेड परसेंट क्या होगा, आंसर आएगा। ठीक है, तो अब आप लिखिए सी के बारे में। हाँ भी लिखो आप, C is any path from point one zero zero two two one four, ये गिवन है क्वेश्चन के अंदर, ये इसने दे रखा है। ठीक है, तो हम सपोज कर लेते हैं वो पाथ क्या है, स्ट्रेट लाइन। ठीक है, तो अब आप लोग मान लो कि इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली स्ट्रेट लाइन ही कर्व का इक्वेशन है। ठीक है, पाथ ऑफ इक्वेशन क्या चीज़, इन दोनों को, दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली सरल रेखा। ओके, तो लिखो आप straight line passing through, let equation of straight line passing through point one zero zero and two one four is given by, ठीक है, हाँ भाई, हम लोग क्या करेंगे, इस पाथ को क्या सपोज करेंगे, हम स्ट्रेट लाइन मान लेंगे और उसका इक्वेशन लिखेंगे हम, ठीक है, कौन सा इक्वेशन जो इन दोनों बिंदुओं से गुजरती हो। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला होता है इसका, x minus x one upon x two minus x one, y minus y one upon y two minus y one, z minus z one upon z two minus z one. Okay, समझ गए आप। अब इसके अंदर आप लोग क्या करो, x one y one z one इसको सपोज कर लो, x two y two z two इसको सपोज कर लो आप। तो लिखो x minus one upon two minus one that is y minus zero upon one minus zero and z minus zero upon four minus zero, इस तरीके से x one x two y one y two z one z two, ठीक है, वैल्यूज पुट करना। और अब इसकी कैलकुलेशन करेंगे हम, तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा x minus one upon one that is y upon one and z upon four, और इसको सपोज कर लो आप टी, लेट टी, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे हम, फर्स्ट और फोर्थ टर्म को इक्वल पुट करते ही क्या देगा, x minus one equal to t, then x equal to one plus t, x बराबर वन प्लस टी। और उसके बाद ऐसे ही सेकंड और लास्ट टर्म को बराबर पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, y इक्वल टू टी आ जाएगा। ऐसे ही थर्ड और फोर्थ टर्म को बराबर पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, z की वैल्यू आ जाएगी कितनी, फोर टी। X आ गया one plus t, y equal to t और z equal to four t, ठीक है। और अपने को dx की भी ज़रूरत पड़ेगी, dy भी चाहिए होगा, dz भी चाहिए होगा अपने को क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो आप लोग क्या करो, इनका डिफ्रेंशिएशन कर दो, ठीक है। तो लिखिए आप dx upon d t equal to one, then cross multiply कर दो आप, dx equal to d t. ऐसे ही यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, dy equal to d t आ जाएगा। ऐसे ही लास्ट में हमारे पास क्या हो जाएगा, dz equal to four into d t आ जाएगा डिफ्रेंशिएशन करने के बाद।
ओके, यानी कि डी एक्स, डी वाई और डी जेड। अगर आपके पास एक्स वाई जेड है तो आपको D x, D Y, D Z की भी ज़रूरत पड़ने वाली है, तो इसलिए आप इनको भी तैयार करिए, ठीक है। और अब आप लिमिट भी कैलकुलेट करिए, लिमिट, ठीक है। तो सबसे पहले लिखो आप लिमिट के लिए, हाँ भाई पहले इस पॉइंट के ऊपर लिमिट बनाओ, फिर इस पॉइंट के ऊपर। फॉर लिमिट ऑफ टी, क्योंकि जब हम डी एक्स के स्थान पर वैल्यू पुट करेंगे डी टी आ जाएगा, एक्स वाई जेड के स्थान पर वैल्यू पुट करेंगे टी आ जाएगा यहाँ पर। तो क्या करना होगा फिर आप लोगों को, लिमिट कैलकुलेट करनी होगी किसकी, टी की, ठीक है। तो आप देखिए for limit of t at point, पहला पॉइंट हमारे पास है वन जीरो जीरो, ठीक है। तो आप इस पॉइंट को इनके अंदर पुट करके देखिए, आप इसके अंदर, इसके अंदर, इसके अंदर एक्स वाई जेड की वैल्यू पुट करो आप इस पॉइंट से। देखो जब x equal to one put करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन से one cancel, t equal to zero. और जब हम इसके अंदर y के स्थान पर जीरो पुट करेंगे, देखो आप y के स्थान पर जीरो पुट करेंगे t कितना आएगा, जीरो आएगा। ऐसे ही जब हम z के स्थान पर जीरो पुट करेंगे t कितना आएगा, जीरो आएगा। तो तीनों में ही अगर हम इस पॉइंट को पुट करते हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, then we get t equal to zero, ठीक है। इस पॉइंट को इन तीनों इक्वेशंस के अंदर अगर हम पुट करें एक्स वाई जेड की वैल्यू, टी कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है हमारे पास। एंड सिमिलरली इसी प्रकार एट पॉइंट, दूसरा पॉइंट हमारे पास है two one four, then we get, आप देखो आप किसी भी इक्वेशन के अंदर पुट करो, आप x के स्थान पर दो रखिए, आप दो रखो यहाँ पर, देखो क्या होगा, two minus one t equal to one आएगा, y equal to one put करो t इक्वल टू वन आएगा, z equal to four put करो आप, फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, t इक्वल टू क्या आएगा one, then we get t equal to one. तो ये t की लिमिट्स होगी कहाँ से कहाँ, जीरो टू वन, ठीक है। और अब हमारा टारगेट क्या है, हम f को भी t में चेंज करें और हम dr को भी t में चेंज करें। तो लिखो आप now f वेक्टर एफ को टी में चेंज करिए प्लीज़। तो क्या है वाई जेड, बड़े ध्यान से मान पुट करना, y into z that is t into four t, y into z हो गया, मल्टीप्लाई में आई आएगा। फिर लिखो आप एक्स, एक्स की वैल्यू है वन प्लस टी और इंटू जेड कितना हो जाएगा फोर टी इंटू जे, फिर प्लस लास्ट में क्या है एक्स वाई के, यहाँ मिस्टेक कर रखी है मैंने तो इसको आप सही कर लेना, एक्स वाई के, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास है one plus t into y की वैल्यू है टी और मल्टीप्लाई में के आएगा, ठीक है। तो अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दो आप, तो क्या बन रहा है ये four t square i plus four t, four t square j, और यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा t plus t square into k, okay. और नाउ डी आर, अब डी आर लिखो आप, ठीक है। तो डी आर बनेगा vector d r equal to d x, d x की वैल्यू मेरे पास है d t, that is d t I, d y की वैल्यू भी क्या है d t, that is d t j, और फिर डी जेड कितना है four into d t, multiply में के आएगा, ठीक है। और अब आप लिखिए F dot d r, F dot d r, दोनों का डॉट प्रोडक्ट। तो क्या करेंगे हम, आई का आई के साथ, जे का जे के साथ और के की टर्म का के के साथ होगा। तो ये कितना आ जाएगा four t square into d t, because I dot I one हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या होगा four t plus four t square into d t, और लास्ट हमारे पास क्या बढ़ने जा रहा है, इसको चार से मल्टीप्लाई कर दो और मल्टीप्लाई में डी टी लिख दो आप। हाँ भाई, फोर का इसके साथ multiply, that is four t plus four t square into d t, और के डॉट के कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। तो आई का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट, जे का जे के साथ डॉट प्रोडक्ट एंड के का के के साथ डॉट प्रोडक्ट, ये टर्म्स लिखनी होती हैं। बाकी टर्म्स क्या आती हैं जीरो, ठीक है, बिकॉज आई डॉट जे क्या होते हैं परपेंडिकुलर आई और जे, इसलिए आई डॉट जे की वैल्यू क्या होती है जीरो, ठीक है। तो आई डॉट आई बचता है, जे डॉट जे बचता है, के डॉट के बचता है यहाँ पर, ठीक है। और अब आइए आप बाई वन, इक्वेशन फर्स्ट के अंदर वैल्यू पुट करो और ये लिमिट लगा देना t equal to zero to one, ठीक है। तो लिखिए प्लीज़, और आप हो सके तो इसको और सिंप्लीफाई कर लो, क्योंकि देखो कॉमन आ रहा है यहाँ पर, तो कॉमन निकालो आप।
क्योंकि जितना इजी हो जाए उतना बढ़िया रहेगा। एफ डॉट डी आर, दो स्टेप यहीं लिख लो आप, four t square, four t, four t square, four t plus four t square multiply में डी टी। ओके, और अब देखो आप, अब ये कितना हो गया, अब ये हमारे पास बन रहा है four plus four plus four that is twelve, and four plus four t कितना हो जाएगा eight t, twelve t square plus eight t into d t. Okay, और अब लिखिए आप बाई वन इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। तो इक्वेशन फर्स्ट की राइट में हम वैल्यू पुट करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड क्या चल रही है वो भी लिखो आप। लेफ्ट हैंड चल रही है integration over the curve C, पहले स्टेप के अंदर हमारे पास है y into z into d x, फिर हमारे पास है z इंटू एक्स मल्टीप्लाई में डी वाई, फिर लास्ट में हमारे पास है x y into d z. ये इसकी लेफ्ट है इक्वेशन फर्स्ट की, और राइट हैंड साइड के अंदर एफ डॉट डी आर का मान पुट कर दो आप, equal to F dot D R की वैल्यू पुट करेंगे हम, और सी को हटा करके, क्यों ये सारा प्रोग्राम क्या है किस में आ गया, टी में आ गया, तो अपने लिमिट भी किसकी अप्लाई करेंगे, टी की अप्लाई करेंगे। तो जीरो से वन और into F dot D R की वैल्यू पुट कर दो आप, तो कितना देगा twelve t square plus eight t into d t. और अब बड़े ही आराम से इंटीग्रेशन करिए आप, that is twelve t cube upon three, eight t square upon two, ठीक है, और लिमिट जीरो से वन। इसको और सिंप्लीफाई कर लो आप, तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारे पास बनेगा, हम नेक्स्ट सिंप्लीफाई करने के बाद हमारे पास ये आएगा that is four t cube plus four t square और लिमिट जीरो टू वन, जीरो से वन। और अब आप लोग क्या करो, इसके अंदर लिमिट्स अप्लाई करो आप, ठीक है। अपर लिमिट लगा दो, that is four into one cube, four into one square और minus lower limit zero and zero, तो ये कितना हो जाएगा four plus four that is eight. और ये ओके, और ये इस क्वेश्चन का आंसर होगा।
ठीक है, तो प्लीज़ बड़े ध्यान से आपने इस क्वेश्चन को सुनना है और करना है। ठीक है, क्योंकि देखो मेन क्या होता है यहाँ पर, मेन होता है कर्व, वक्र को समझना, क्योंकि वहाँ से हम लोग क्या करते हैं, लिमिट्स वगैरह कैलकुलेट करते हैं। तो कर्व को समझना बहुत ही ज़रूरी है। ओके, थैंक यू। तो प्लीज़ आप मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और कंप्लीट देखिएगा आप, ताकि आपको इसका बेनिफिट हो एग्ज़ाम के अंदर। और हमारे यूट्यूब चैनल KSD Mathsclasses को सब्सक्राइब करिएगा। ओके, और आप अपने फ्रेंड सर्कल में भी बताइएगा कि वो मेरी वीडियोज़ को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा वो एग्ज़ाम के अंदर इनका बेनिफिट उठा सकें। Okay, thank you.